हेलो दोस्तों, मेरा नाम पंकज कुमार है। Aaj ke is video me हम बात करेंगे एक ऐसा शानदार house plan जिसका plot size 33 feet into 60 feet है। ठीक है दोस्तों, और इसका plot area 1980 sq.ft है दोस्तों। ठीक है, यह काफ़ी अच्छा house plan है दोस्तों, आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। इस house plan की पूर्ण जानकारी के लिए आप इस वीडियो के अंत तक जरूर बने रहे। इस प्लान को कैसा डिजाइन किया गया है वह आप इस वीडियो को पूर्ण देखेंगे तब जाके पता चल पाएगा दोस्तों। और हाँ दोस्तों, इस प्लान में मैं आप लोगों को ground floor and first floor दोनों प्लान के बारे में बताऊंगा दोस्तों। और इस वीडियो के अंत में इस house plan से रिलेटेड एक सरप्राइज है दोस्तों, इसलिए आप इस वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें दोस्तों। तो ज़्यादा लेट ना करते हुए अपन चलते हैं mobile के स्क्रीन पर। ये देखिए दोस्तों, mobile के स्क्रीन पर 33 फीट इंटू 60 फीट साइज का house plan, इसका plot area है 1980 sq.ft. ठीक है दोस्तों, इसको 3 bhk के हिसाब से डिजाइन किया गया है और इसमें एक कार पार्किंग दिया गया है और इधर एक गार्डन दिया गया है दोस्तों। इसमें मैं आप लोगों को ground floor and first floor दोनों बताने वाला हूं दोस्तों। ठीक है, और साथ ही साथ इसका front elevation भी बताने वाला हूं। ठीक है दोस्तों, इसलिए आप इस वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहें। तो आइए चलते हैं इस प्लान के review के लिए। ये देखिए दोस्तों, ये मेन गेट है। मेन गेट से अपन गार्डन में इंटर करेंगे। गार्डन का साइज है 12 फीट 0 इंच इंटू 16 फीट 2 inch. ठीक है दोस्तों, यहाँ से गार्डन, उसके बाद लेफ्ट साइड में एक स्टेयर दिया गया है दोस्तों, जो 4 फीट वाइट का है। ठीक है, यहाँ से अपन अप होके सीधा ऊपर चढ़ जाएंगे दोस्तों फर्स्ट फ्लोर में। ठीक है, उसी प्रकार देखिए दोस्तों, अपन इस गार्डन से अपन हॉल में इंटर करेंगे। हॉल का साइज है 15 फीट 0 इंच इंटू 12 फीट 0 inch. यहाँ पर एक बड़ा सा विंडो दिया गया है दोस्तों। ठीक है, यहाँ पर ओपन एक किचन है दोस्तों, जिसका साइज है 12 फीट 0 इंच इंटू 12 फीट 0 inch. ठीक है दोस्तों, उसी प्रकार किचन से होते हुए अपन एक बेडरूम में, अपन इस बेडरूम में इंटर करेंगे दोस्तों। इसका size 12 feet 0 inch into 11 feet 6 inch. इधर एक विंडो दिया गया है लेफ्ट साइड और एक इधर एक विंडो दिया गया है। ठीक है दोस्तों, और इधर एक 3 फीट का जगह छोड़ा गया है स्टेयर से। ठीक है दोस्तों, इस प्रकार से अब अपन हॉल से इंटर करेंगे मास्टर बेडरूम में। हॉल मतलब किचन, किचन से ही अपन इंटर करेंगे मास्टर बेडरूम में। उसका साइज है 12 फीट 0 इंच इंटू 16 फीट 0 इंच। यहाँ पर भी काफ़ी बड़ा विंडो दिया गया है दोस्तों। और ये देखिए दोस्तों, इधर से भी अपन बाहर जाने के लिए एक डोर दिए हुए हैं मास्टर बेडरूम से। ठीक है दोस्तों, पीछे एक विंडो दिया गया है। उसी प्रकार देखिए दोस्तों, यहाँ पर एक इस बेडरूम में, मास्टर बेडरूम में एक अटैच टॉयलेट दिया गया है जिसका size 3 feet 6 inch into 7 feet 0 inch है। ठीक है दोस्तों, इसी प्रकार से अपन हॉल से होते हुए कॉमन टॉयलेट में जाएंगे दोस्तों। इसका साइज है 7 फीट 0 इंच इंटू 3 फीट 6 इंच। यहाँ पर एक वेंटिलेशन दिया गया है। ठीक है दोस्तों, उसी प्रकार अपन हॉल से सीधा होते हुए एक बेडरूम में अपन एंटर करेंगे। इसका साइज है 11 फीट 3 इंच इंटू 12 फीट 2 इंच। इधर पीछे एक विंडो दिया गया है। ठीक है दोस्तों, और इस साइड में भी एक विंडो दिया गया है। उसी प्रकार इस बेडरूम में भी एक अटैच टॉयलेट दिया गया है जिसका size 7 feet 0 inch into 3 feet 6 inch है। ठीक है दोस्तों, और इधर पीछे 3 फीट वाइट का इस ओपन एरिया छोड़ा गया है ताकि इस विंडो से और इस अटैच टॉयलेट और कॉमन टॉयलेट से एयर का सर्कुलेशन बना रहे और प्रकाश का आना जाना लगा रहे। ठीक है दोस्तों, और पीछे देखिए दोस्तों कार पार्किंग दिया गया है। इधर भी एक मेन गेट दिया गया है दोस्तों, क्योंकि इधर भी एक रोड है। ठीक है दोस्तों, इसलिए इधर एक मेन गेट दिया गया है जो कि काफ़ी बड़ा है दोस्तों। ठीक है, तो इस कार पार्किंग का साइज है 31 फीट 6 इंच इंटू 9 फीट 6 इंच। ठीक है दोस्तों, इस प्रकार से अपन इधर से कार पार्किंग से इधर 3 फीट ओपन एरिया में इंटर कर सकते हैं। और अपन इस कार पार्किंग से इधर किनारे किनारे अपन जगह छोड़ दिए हैं दोस्तों। इस तरफ 3 फीट का जगह छोड़ा गया है ताकि इस मकान में आसानी से एयर का सर्कुलेशन और प्रकाश का आना जाना पूरा इस मकान में बना रहे दोस्तों। ठीक है, इस प्रकार से इस प्लान को डिजाइन किया गया है दोस्तों। काफ़ी अच्छा प्लान है ये। ठीक है, अब अपन चलते हैं दोस्तों इसके फर्स्ट फ्लोर प्लान के लिए। यह देखिए दोस्तों, ये इसका फर्स्ट फ्लोर प्लान है। ठीक है दोस्तों, अपन ग्राउंड फ्लोर से अपन ऊपर चढ़ेंगे फर्स्ट फ्लोर में यहाँ से। ठीक है दोस्तों, तो अपन इस साइड पूरा बालकनी है दोस्तों, किनारे किनारे वहाँ अपन पहुँच जाएंगे। तो उसी प्रकार दोस्तों इधर देखिए, ये अपन इसको दो हिस्सों में डिवाइड किए हुए हैं दोस्तों। ठीक है, एक ये वाला हिस्सा हो गया और एक ये वाला हिस्सा हो गया। तो अपन इस हिस्से में बात करेंगे दोस्तों। देखिए अपन डायरेक्ट यहाँ से स्टेयर्स अपन फर्स्ट फ्लोर में पहुँच जाएंगे दोस्तों। फर्स्ट फ्लोर में बालकनी में पहुँचेंगे, बालकनी से अपन हॉल में इंटर करेंगे। हॉल का साइज है 15 फीट 0 इंच इंटू 12 फीट 0 इंच। ठीक है दोस्तों, हॉल से इधर बालकनी में आने के लिए एक डोर दिया गया है दोस्तों। इस बालकनी का साइज है 15 फीट 5 इंच इंटू 10 फीट 0 इंच। ठीक है दोस्तों, उसी प्रकार इस हॉल से लगा हुआ एक ओपन किचन है दोस्तों। इसका size 12 feet 5 inch into 7 feet 0 inch है। यहाँ पर एक विंडो दिया गया है और इस हॉल में भी एक विंडो दिया गया है। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पर एक डक्ट दिया गया है दोस्तों। ठीक है, उसी प्रकार हॉल से एक यहाँ पर बेडरूम दिया गया है दोस्तों, जिसका size 12 feet 0 inch into 11 feet 7 inch है और इसमें एक अटैच टॉयलेट दिया गया है दोस्तों, जिसका size 7 feet 0 inch into 3 feet 0 inch है। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पर एक वेंटिलेशन दिया गया है और यहाँ पर एक बड़ा सा विंडो दिया गया है। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पर डक्ट से होते हुए अपन इंटर करेंगे कॉमन टॉयलेट में हॉल के लिए। ठीक है दोस्तों, जिसका size 4 feet 8 inch into 3 feet 0 inch है और यहाँ पर भी एक वेंटिलेशन दिया गया है। ठीक है दोस्तों, और उसी प्रकार यहाँ पर एक ओपन स्काई जो कि नीचे से पूरा ओपन रहेगा दोस्तों, जिसका size 12 feet 0 inch into 16 feet 2 inch है। ठीक है दोस्तों, इस प्रकार से ये 1 BHK के हिसाब से ये एक हिस्सा को डिजाइन किया गया है दोस्तों। उसी प्रकार अपन इस बालकनी से सीधा सीधे इधर जाएंगे तो अपन ये सेकेंड मकान के हिस्से में पहुंच जाएंगे दोस्तों, जो कि 2 BHK के हिसाब से इसको डिजाइन किया गया है। ठीक है दोस्तों, तो आइए चलते हैं। ये देखिए दोस्तों, इस हॉल में पहुंच जाएंगे। हॉल का साइज है 12 फीट 0 इंच इंटू 16 फीट 0 इंच। ठीक है दोस्तों, इसमें एक विंडो दिया गया है और यहाँ पर इस हॉल से लगा हुआ एक ओपन किचन दिया गया है, जिसका size 12 feet 0 inch into 7 feet 0 inch है। यहाँ पर एक विंडो दिया गया है और यहाँ पर भी एक विंडो दिया गया है। ठीक है दोस्तों, उसी प्रकार से अपन यहाँ पर बेडरूम में पहुँचेंगे दोस्तों। इसका size 11 feet 3 inch into 10 feet 4 inch है। पीछे एक विंडो दिया गया है और इधर साइड में भी एक विंडो दिया गया है। ठीक है दोस्तों, उसी प्रकार अपन ये बेडरूम में पहुंचेंगे। इसका size 11 feet 3 inch into 9 feet 5 inch है। ठीक है दोस्तों, और उसी प्रकार इस हॉल से लगा हुआ एक कॉमन यहाँ पर टॉयलेट है दोस्तों। इसका size 7 feet 0 inch into 3 feet 0 inch है। ठीक है दोस्तों, इधर एक वेंटिलेशन दिया गया है और इधर ओपन स्पेस छोड़ा गया है दोस्तों, ताकि इसमें एयर का सर्कुलेशन और प्रकाश का आना जाना लगा रहे। ठीक है दोस्तों, इधर वालों के लिए इधर से एक स्टेयर दिया गया है दोस्तों, ताकि छत में आसानी से पहुंचा जा सके। ठीक है दोस्तों, ये वाला स्टेयर को फर्स्ट फ्लोर में पहुंचने के लिए दिया गया है दोस्तों। और इधर पीछे जो वे स्टेयर दिया गया है वो डायरेक्ट छत में पहुंचने के लिए इधर डिजाइन किया गया है। ठीक है दोस्तों, इस स्टेयर से हम डायरेक्ट छत में पहुंच जाएंगे। ठीक है दोस्तों, 3 फीट का जगह छोड़ा गया है किनारे किनारे। काफ़ी अच्छा यहाँ फर्स्ट फ्लोर को भी डिजाइन किया गया है दोस्तों। 3 फीट किनारे किनारे छोड़ा गया ताकि अच्छे से इस मकान में एयर का सर्कुलेशन और प्रकाश का आना जाना लगा रहे दोस्तों। ठीक है, काफ़ी अच्छा प्लान है ये। उसके बाद दोस्तों इसका front elevation कुछ इस प्रकार से डिजाइन किया गया है दोस्तों। देखिए ये इसका front elevation है दोस्तों। ठीक है, इस प्रकार से इसको ओनली लाइन डायग्राम के द्वारा इसको ऐसे front elevation को डिजाइन कर दिया गया है दोस्तों। ठीक है, तो यह प्लान आप लोगों को कैसा लगा दोस्तों ज़रूर बताएं, और इसमें क्या सुधार करनी चाहिए, अच्छा लगा कि बेकार लगा, दोनों आप कमेंट में बताइए दोस्तों, ताकि मैं अगर मेरे से कुछ गलती होता है उसको मैं सुधार कर सकूं। ठीक है दोस्तों, आप लोग कमेंट करेंगे तभी मैं उस गलती को सुधार पाऊँगा दोस्तों। इसलिए आप लोग ज़रूर ज़रूर दोस्तों कमेंट में ज़रूर आप लोग बताएं कि यह प्लान कैसा लगा और मुझे और इसमें क्या सुधार करनी चाहिए, आप लोग ज़रूर बताएं दोस्तों। यही मेरा आप लोगों से रिक्वेस्ट है दोस्तों, क्योंकि आप लोग ही बताएंगे तभी मैं उसको सुधार कर पाऊँगा दोस्तों। ठीक है, तो बस इतना ही दोस्तों।
Aaj ke is video me बस इतना ही। अगर यह मेरी वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक कर देना दोस्तों। अगर आप इस वीडियो में नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ताकि मैं house plan से रिलेटेड वीडियो लाते रहता हूं दोस्तों, वह सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।